Hello students, class 11th accountancy unit third recording of business transaction में हमने जर्नल एंट्री बनाना स्टार्ट किया था और हम आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन बता रहे थे जर्नल एंट्री का डी के गोयल के बुक से। तो हमने सारा डेबिट क्रेडिट का रूल आपको बता दिया है और आपको ये रूल फ़िलहाल मैंने अब अभी लिख दिया है। ये रूल आपको याद रखना है, आपको माइंड में रखना है। अब हम हर बार रूल लिख करके आपको हम नहीं बताएंगे क्योंकि आप रूल को याद करो और जब आप जर्नल एंट्री बनाने जाते हो तो रूल को सोचो बार बार, सोच सोच करके रूल क्या कहता है उसके हिसाब से आप जर्नल एंट्री करो, क्योंकि आप हमेशा जर्नल एंट्री को लिख करके एक पेपर में बैठे हुए नहीं रहोगे। कहीं भी कहीं भी आपको मान लीजिए जर्नल एंट्री बनाना पड़ गया, क्लासरूम में है, एग्जामिनेशन में है, तो आप हमेशा रूल जो है पेपर में लिख करके लेके नहीं जाओगे। तो इसीलिए आप रूल को याद रख कर लो कि क्या होता है आपका ट्रेडिशनल अप्रोच से दो रूल है यहाँ पर याद रख लो, और मॉडर्न अप्रोच से आपको यहाँ पे ट्रेडिशनल से तीन रूल और मॉडर्न से आपका दो रूल यहाँ पे याद रख लो, आपका काम हो जाएगा। Personal account debit the receiver credit the giver. Real account का रूल होता है debit what comes in credit what goes out. Nominal account का debit all expenses and losses credit all income and gain. Modern approach से आपका जो है रूल है ऑल एसेट्स डेबिट, सारा एसेट डेबिट होता है, अगर बढ़ता है इफ इंक्रीज तो वो डेबिट होगा, घटेगा तो डिक्रीज होगा। सेम ऑल लाइबिलिटीज जो है आपका क्रेडिट होता है, अगर बढ़ेगा तो क्रेडिट होगा, घटेगा तो डेबिट होगा। तो ये चीज़ जो है आपको याद रखना है। ये जब आप याद रख लोगे तो फिर आपका जो जर्नल एंट्री है वो फटाफट बनेगा। शुरुआत में प्रोसेस धीमा होगा क्योंकि बार बार रूल सोचना पड़ेगा। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाओगे फिर आपको रूल भी दिमाग में नहीं आएगा, सीधा आप फटाफट जर्नल एंट्री बनाओगे। तो शुरुआत में जो है आपको थोड़ा मुश्किल होगा, बाद में धीरे धीरे आसान हो जाएगा। तो रूल को सामने में रख करके बनाने से अच्छा है कि पहले आप रूल को सारा मेमोराइज कर लो, याद रख लो, उसके बाद आप इसको जर्नल को बनाना शुरू करो, ज़्यादा अच्छा है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आज हम स्टार्ट करेंगे। थर्ड क्वेश्चन नंबर थर्ड बताएंगे आज हम आपको। Question number third, question number one, question number two हमने कर लिया है, तो लाइन से सारे क्वेश्चन को आपको सॉल्व करवाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है? कहता है enter the following transactions in the journal of Sahil brothers. तो साहिल ब्रदर जो है वो बिजनेस के ऑनर हैं और इन्होंने बिजनेस जो है वो उनका बिजनेस का कुछ ट्रांजेक्शन जो है वो दिया गया है, इसको आपको जर्नल में रिकॉर्ड करना है। तो आपका सबसे पहले जो भी बनाओगे आप जर्नल एंट्री के फॉर्मेट पे बनाओगे, date, particular, ledger folio, amount debit and amount credit, narration के साथ। आपको प्रॉब्लम कहाँ होता है, डेबिट किसको करे, क्रेडिट किसको करे, तो वो हम बता देंगे। बाकी नरेशन लिखना, फॉर्मेट पे बनाना, ये सब काम जो है वो बार बार आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको क्वेश्चन नंबर वन में बता दिए हैं जब हम स्टार्ट किए थे, तो सारे फॉर्मेट के साथ नरेशन लिख के बता दिए थे, तो आपको बार बार नहीं बताएंगे हम। आप जो है उसको जब बनाओगे तो फॉर्मेट पे नरेशन के साथ। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, सबसे पहला कहता है कि 2018 का जो है वो ट्रांजैक्शन है, तो आप लिख लो 2018 डेट के कॉलम में अक्टूबर जो है आपका अक्टूबर फर्स्ट, एक अक्टूबर को क्या ट्रांजैक्शन है। पहला transaction purchase goods from Anil for cash. तो अनिल से जो है बिजनेस ने सामान परचेस किया है। याद रखिएगा जो भी हम रिकॉर्ड करते हैं वो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं। और यहाँ पर जो है purchase goods from Anil for cash, यहाँ पे बिजनेस ने क्या किया है, गुड्स परचेस किया है और किससे परचेस किया है, अनिल से परचेस किया है और किस में परचेस किया है, तो कैश में परचेस किया है। हमको अनिल से इस ट्रांजैक्शन में कोई मतलब नहीं है क्योंकि हम जो है उसको कैश पेमेंट कर दिए हैं। तो बिजनेस में क्या आया और बिजनेस से क्या गया, ये बात आप देखो। जो भी रिकॉर्ड करते हैं बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं। और बिजनेस में क्या आया, तो बिजनेस में गुड्स आया, लेकिन गुड्स आया तो रियल अकाउंट के रूल से डेबिट what comes in, हमने गुड्स को डेबिट किया, लेकिन हम क्या डेबिट करते हैं, आपको हम पहले बता चुके हैं कि जब गुड्स परचेस करते हैं तो हम परचेस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, जब गुड्स को सेल करेंगे तो हम सेल वर्ड का इस्तेमाल करेंगे। तो गुड्स आया बिजनेस में, गुड्स के जगह पर हम क्या लिखें, परचेस लिखें। इसके पीछे क्या छिपा है, इसके पीछे आपका गुड्स ही छिपा हुआ है। तो गुड्स को हमने, सॉरी परचेज अकाउंट को हमने यहाँ पे डेबिट कर दिया। अब टू, यहाँ पर किसको बेचे हैं, किससे परचेस किए हैं, अनिल से। लेकिन अनिल से हमको कोई मतलब नहीं है क्योंकि बिजनेस से क्या गया, तो बिजनेस से कैश चला गया, अनिल को गया, राम को गया, शाम को गया, किसी को भी गया, उससे मतलब नहीं है। बिजनेस से क्या गया, बिजनेस से कैश गया। तो कैश क्या होता है, आपका एसेट होता है और जा रहा है बिजनेस से, गोज आउट, तो क्रेडिट what goes out, यहाँ पे हमने कैश अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कैश अकाउंट। रियल अकाउंट के रूल से debit what comes in, business में गुड्स आया, बिजनेस का स्टॉक बढ़ा, और credit what goes out, business से कैश चला गया यहाँ पर। तो क्या जनरल एंट्री बना, purchase account debit to cash account, ये आपका जनरल एंट्री बना। कितने का गुड्स परचेज किया गया है, चालीस हजार रुपए का। तो यहाँ पे आप जो है फोर्टी थाउजेंड लिख दोगे। चलिए इसके बाद अक्टूबर, एक अक्टूबर का हो गया। इसके बाद तीन अक्टूबर को क्या हुआ, Purchase goods from Atul, Atul से जो है वो पचहत्तर हजार रुपये का बिजनेस ने सामान परचेज किया है। देखिए बिजनेस में गुड्स आया, अतुल से परचेज किए हैं, किससे परचेज किए हैं, अतुल, ये एक पर्सन है। यहाँ पर कहीं भी नहीं लिखा है कि कैश में, और अतुल का जो है वो नाम दिया गया है, तो इसका ये मतलब है कि ये क्रेडिट में गुड्स परचेज किया गया है क्योंकि नाम दिया है। अगर कैश लिख देता तो कैश में परचेज था, लेकिन यहाँ पे नाम दे करके छोड़ दिया है, नाम दे करके छोड़ दिया है, इसका मतलब ये जो है कैश परचेज नहीं है बल्कि क्रेडिट परचेज है। तो यहाँ पर कैश में परचेज करें या क्रेडिट में परचेज करें, बिजनेस के पास गुड्स आया तो यहाँ पे हम डेबिट किसको करेंगे, गुड्स की जगह पे परचेज अकाउंट को डेबिट कर दिए। अब टू यहाँ क्या लिखेंगे, बिजनेस से क्या गया, तो कैश तो नहीं दिए हैं, लेकिन किस, किस कौन दिया है हमको, कैश तो बिजनेस से नहीं गया है, लेकिन दिया कौन है, अब ये हमको पता रखना जरूरी है। तो अतुल ने दिया है, अतुल दिया है बिजनेस को गुड्स, तो अतुल यहाँ पर कौन है, पर्सन है। तो पर्सनल अकाउंट में आइए, हम कह रहे हैं दिया है बिजनेस को गुड्स, दिया है यानी अतुल जो है वो कौन है, गिवर है। और अगर गिवर है तो हम क्या कर देंगे, अतुल को क्रेडिट कर देंगे। इसका मतलब credit the giver, personal account के रूल से अतुल को हम यहाँ पे क्रेडिट कर दिए। क्लियर है? तो क्या जनरल एंट्री बना, purchase account debit to Atul. कितने का सामान जो है परचेस किया है उधार में बिजनेस ने, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का, पचहत्तर हजार का सामान परचेस किया है बिजनेस ने। किससे परचेस किया है, अतुल से। तो बताइए यहां पर अतुल कौन है, दिया है, तो नियर फ्यूचर में बिजनेस ने गुड्स परचेस किया है उधार में, तो नियर फ्यूचर में अतुल को कैश पेमेंट करना होगा, यानी अतुल जो है वो लेनदार है, यानी बिजनेस के लिए ये क्या कौन है, ये बिजनेस के लिए क्रेडिटर है। क्रेडिटर मतलब लेनदार, नियर फ्यूचर में ये पैसा बिजनेस से लेगा, इसलिए अतुल जो है वो क्रेडिटर है। तो हम आपसे पूछे कि अतुल कौन है, तो अतुल तो जो है गिवर है, दिया है सामान, लेकिन है कौन, तो ये क्रेडिटर है बिजनेस के लिए। ये बात आप याद रखिएगा, यानी लेनदार है, नियर फ्यूचर में बिजनेस को पैसा अतुल को देना होगा। तो हम अकाउंटिंग टर्म्स में अतुल तो यहाँ लिख दिए, लेकिन है कौन, तो अकाउंटिंग टर्म्स में हम उसको बोलेंगे कि अतुल जो है वो बिजनेस का क्रेडिटर है। क्लियर है बात? अक्टूबर तीन तारीख का हो गया, अब आपका छः तारीख को देखते हैं क्या करता है। देखिए छः अक्टूबर को कहता है रिटर्न गुड्स टू अतुल तीन हज़ार रुपये का। देखिए सामान ने अतुल से कितने का सामान परचेस किया बिजनेस, तो बिजनेस ने पचहत्तर हज़ार का सामान अतुल से परचेस किया है, जिसमें से हो सकता है कि कुछ अकॉर्डिंग टू सैंपल ना हो, किसी कारण से जैसा अतुल कुछ जो सामान दिया होगा बिजनेस में वो हो सकता है कुछ डैमेज हो, अकॉर्डिंग टू सैंपल ना हो, जैसा एक्सपेक्टेशन था गुड्स का वैसा ना हो, तो ये सामान वापस किसको कर दिया गया, अतुल को। जैसे आप फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, मिंत्रा या फिर, अ, किसी भी ऐप से, ऑनलाइन जो शॉपिंग ऐप है उससे अगर आप शॉपिंग करते हो, आपको सामान पसंद नहीं आता तो आप क्या करते हो, रिटर्न कर देते हो। क्यों रिटर्न करते हो? अकॉर्डिंग टू सैंपल ना हो, जैसा आपको फोटो में दिख रहा था वैसा ना हो, या जो जिस तरीके से, अ, सेलर ने कहा हो कि भाई ये सारा उसका फीचर्स है और वो फीचर्स उसमें ना हो, तो आप सामान को वापस करते हैं। या फिर सामान आता है तो अगर वो टूट फूट गया है तो भी आप क्या करते हो, उसे वापस कर देते हो। उसी तरीके से बिजनेस में भी पचहत्तर हज़ार का सामान आया, जिसमें से तीन हज़ार का सामान जो है वो रिटर्न कर दिया गया। हो सकता है कि बिजनेस को जो है वो अकॉर्डिंग टू सैंपल ना हो या कोई भी रीज़न हो सकता है। ये तीन हज़ार का सामान पचहत्तर में से कितना वापस कर दिया गया, तीन हज़ार का सामान जो है वो वापस कर दिया गया। हो सकता है तीन हज़ार का सामान जो बिजनेस में मंगाया था वो तीन हज़ार का सामान डिफेक्टिव हो, तो रिटर्न कर दिया गया। किसको रिटर्न किया गया, अतुल को यहाँ पर जो है वो रिटर्न किया गया। तो अभी तो अतुल जो था इसमें गिवर था, दिया था। अब अतुल को सामान जाएँगे तो अतुल कौन हो जाएगा? रिसीवर हो जाएगा। तीन हज़ार का सामान वापस कर रहा है ना, तो ये रिसीव करेगा। तो बताइए डेबिट द रिसीवर, अतुल को हम क्या कर देंगे? डेबिट। ये रिसीव किया कितने का? तीन हज़ार रुपये का। तो हम अब डेबिट वेबिट पे नहीं लिखेंगे, सीधा आप सीधा लिखेंगे। अब अतुल क्या, क्या है? डेबिट द रिसीवर. अब ये जो सामान वापस किया गया है वो रिसीव किया, तो debit the receiver personal account से। अब टू क्रेडिट साइड में क्या करेंगे? सामान बिजनेस में आया था, डेबिट what comes in, तो हम परचेस को डेबिट किए थे। अब जा रहा है, रिटर्न कर रहे हैं, तो क्रेडिट what goes out. अब सामान बिजनेस से जा रहा है, कितने का सामान? तो तीन हजार का सामान जो है बिजनेस से जा रहा है, तो क्रेडिट what goes out. क्या लिख देंगे यहाँ पे? परचेस किए थे तो लिखिएगा परचेस, और क्या कर रहे हैं? रिटर्न कर रहे हैं, तो लिखिएगा परचेस रिटर्न अकाउंट। क्या लिखिएगा? चलिए थोड़ा साफ साफ लिखते हैं इसको, परचेज रिटर्न अकाउंट। अगर परचेस को डेबिट किए तो परचेस रिटर्न क्या होगा? क्रेडिट होगा। कितने से? तीन हजार का सामान जो है वो हम अतुल को वापस कर रहे हैं। तो आया था तो डेबिट पार्ट कम्स इन, अब जा रहा है तो क्रेडिट पार्ट गोज आउट, यानी परचेज रिटर्न हम क्रेडिट कर देंगे। एक बात ऐसे भी आप याद रखना, अगर परचेज डेबिट है तो परचेज रिटर्न क्रेडिट होगा, अगर सेल्स क्रेडिट है तो सेल्स रिटर्न डेबिट होगा। फिलहाल यहाँ पर परचेज डेबिट है तो परचेज रिटर्न क्रेडिट होगा। जब आया था तो परचेज को डेबिट किए थे, जब जाएगा तो परचेज रिटर्न यहाँ पे क्रेडिट हो जाएगा। क्लियर है बात? इसके बाद ट्रांजैक्शन जो है आपका अक्टूबर छः तारीख का हो गया। छः तारीख के बाद आपका कहता है आठ तारीख को। बताइए अतुल को कितना पैसा पेड करना है बिजनेस को? पचहत्तर हजार का सामान परचेस किया गया था अतुल से, जिसमें से तीन हजार का सामान जो है वो वापस कर दिया गया अतुल को। तो बहत्तर हजार रुपये, यानी बहत्तर हजार रुपये बिजनेस किसको पे करेगा अब? अतुल को पे करेगा, क्योंकि पचहत्तर में से तीन तो वापस ही कर दिया, तो अब मात्र बहत्तर हजार रुपये अतुल को पे करेगा बिजनेस। क्या कहता है अब आठ तारीख को paid cash to Atul. Atul को कितना पैसा पेड किया गया? बहत्तर हजार पेड करना था, जिसमें से पचास हजार रुपया दिया गया, तो बाईस हजार रुपये अभी अतुल को और पे करना है। तो कितना फिलहाल पे किया गया यहाँ पर आपका जो है पचास हजार रुपया पे किया गया, तो पचास हजार रुपया अतुल को पे किया। किसने किया? बिजनेस ने किया। तो अब बताइए जनरल एंट्री आपका क्या बनेगा? अतुल को दिया गया, अतुल क्या होगा? रिसीवर हो गया। अतुल पर्सन है और पचास हजार रुपये रिसीव किया, तो पर्सनल, पर्सनल अकाउंट में आ जाइए रिसीवर, तो डेबिट द रिसीवर. यहाँ पे आप क्या लिखेगा? अतुल को डेबिट कर दिएगा, कितने से?
पचास हजार रुपया से। Debit the receiver personal account के रूल से। Do business के पास से क्या गया? बिजनेस के पास से कैश चला गया, तो रियल अकाउंट के रूल से क्रेडिट what goes out, यहाँ पे हम कैश अकाउंट को क्या कर देंगे? क्रेडिट कर देंगे। कितना? पचास हजार रुपया। क्लियर है बात? अतुल को अभी कितना पैसा पे करना बाकी है? बाईस हजार रुपया जो है वो पे करना बाकी है। अब इसका कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं दिया है कि कब पे किया नहीं किया, छोड़ देना है आपको, आपको अभी अभी कोई लेना देना इसमें नहीं है। बाद में जब बिजनेस पे करेगा बाईस हजार रुपया तो कैसे पे करेगा? अतुल टू कैश बाईस हजार रुपया पे कर देगा। खैर आठ तारीख के बाद आपका क्या कहता है, कितना तारीख है? आठ के बाद दस तारीख। चलिए दस तारीख को क्या कहता है? Sold goods to Charu, Charu को सामान बेचा गया। किसी को भी बेचा जाएगा उससे क्या मतलब है, यहाँ पर चारू को सामान बेचा गया है। तो दस तारीख को चारू को सामान बेचा गया है, कहीं लिखा है कैश में बेचा गया है, कहीं पर भी नहीं लिखा है, चारू का नाम देके छोड़ दिया है। इसका मतलब बिजनेस ने, बिजनेस ने सामान बेचा है किसको? चारू को उधार में। तो चारू यहाँ पर रिसीवर हो गई, लिख देंगे पर्सनल अकाउंट। चारू कौन है? नाम है, पर्सन का नाम है, तो personal account debit the receiver, यहाँ पे रिसीव की, तो चारू को हम क्या कर देंगे? <clears throat> Debit कर देंगे। कितने का सामान फिलहाल रहने देते हैं, जो अमाउंट होगा देख लेंगे हम। इसके बाद क्या किया गया? सेल किया गया, गुड्स जो है वो चला गया चारू के पास। क्या चला गया? गुड्स चला गया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे गुड्स चला गया, तो यहाँ पर हम लिखेंगे गुड्स, लेकिन हम सेल कर रहे हैं तो गुड्स की जगह पे हम क्या लिखेंगे? सेल्स अकाउंट, क्योंकि बिजनेस में जब हम परचेस करते हैं गुड्स तो परचेस लिखते हैं, और जब सेल करते हैं तो हम सेल्स का इस्तेमाल करते हैं। गुड्स परचेज तो मतलब परचेज, गुड्स सेल्स तो मतलब सेल्स, तो हम सेल का वर्ड का यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो क्या बना? Charu debit the receiver and credit what goes out यहाँ पे। तो चारू टू सेल्स बना, और कितने का सामान उधार में चारू को बेचा गया है, तो एक लाख रुपए का सामान यहाँ पे बेचा गया है। एक लाख रुपए आप लिख दीजिए, डेबिट, अ, जो है एक लाख और क्रेडिट भी एक लाख, मतलब चारू को ए-, एक लाख का सामान बेचा गया है और गुड्स चला गया एक लाख से बिजनेस में। चारू कौन यहाँ पे बताइए आप, डेटर या क्रेडिटर? तो सामान बेचा गया है, नियर फ्यूचर में चारू पैसा देगी बिजनेस को, तो ये डेटर हो गई आपके बिजनेस के लिए। ट्रांजेक्शन हो गया दस तारीख का, दस तारीख के बाद बारह तारीख को। अब ये चारू जो है इसको सामान बेचा गया कितने का? एक लाख रुपए का सामान बेचा गया, जिसमें से कहता है, अ, ट्रांजेक्शन जो है बारह तारीख का, वो कहता है आपका कि Charu return twenty percent of goods, तो बीस परसेंट का जो है वो रिटर्न कर दी। वो अभी बताएँ, हो सकता है कि चारू को पसंद ना आया हो, अकॉर्डिंग टू सैंपल ना हो, तो चारू जो है वो सामान किसको रिटर्न कर दी? बिजनेस को रिटर्न कर दी। कितना? तो बीस परसेंट निकाल लीजिए, आपका हो जाएगा बीस हज़ार रुपये का।
बीस हज़ार का सामान जो है चारू किसको रिटर्न कर दी? बिजनेस को रिटर्न कर दी। तो यहाँ पर चारू रिसीव की थी, अब क्या कर रही है? गिव कर रही है, यानी बिजनेस को दे रही है। सामान बेचा गया था चारू को, तो डेबिट द रिसीवर, चारू को डेबिट कर दिए। अब सामान ये किसको दे रही है? बिजनेस को रिटर्न कर रही है, तो अब तो ये गिवर हो गई ना, दे रही है बिजनेस को, तो गिवर हो गई। गिवर हो गई तो क्या हो जाएगा? क्रेडिट द गिवर. हम यहाँ पर चारू को क्या कर देंगे? क्रेडिट कर देंगे। चारू क्रेडिट कितने से? बीस हजार रुपये से क्रेडिट कर दिए, क्योंकि क्रेडिट द गिवर. अब डेबिट क्या करेंगे? सेल्स था, बिजनेस को मैंने सामान बेचा था तो क्रेडिट what goes out. अब बिजनेस में सामान आ रहा है, आ रहा है तो comes in, debit what comes in, हम यहाँ पे डेबिट कर देंगे, लेकिन क्या गुड्स आ रहा है तो सेल्स रिटर्न लिख देंगे। यहाँ पे आ गया गुड्स, आ गया कितने का? बीस हजार का गुड्स बिजनेस में आ गया, तो sales return account debit to Charu. ये आपका जनरल एंट्री जो है बनेगा यहाँ पर। क्लियर है बात? चलिए बारह तारीख के बाद क्या है डेट वो हम देखते हैं, इसको हटाते हैं। बारह तारीख के बाद जो है आपका ट्रांजैक्शन है पंद्रह तारीख का, फिफ्टींथ अक्टूबर। कहता है, अ, यहाँ पर पेड रेंट टू थाउजेंड रुपीज़, तो दो हज़ार रुपये का रेंट पे किया गया है। यहाँ पे देखो ये आपका बिजनेस है और बिजनेस ने रेंट पे किया है। बिजनेस ने क्या पेड किया है? यहाँ पे रेंट पेड किया है। अब रेंट क्या है बिजनेस के लिए? जैसे बिजनेस के लिए सैलरी पेड करना एक्सपेंस है, जैसे बिजनेस के लिए वेजेस पेड करना एक्सपेंस है, उसी तरीके से बिजनेस के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो रेंट पेड करना बिजनेस के लिए क्या है? एक्सपेंस है। और अगर बिजनेस का रेंट पे करना एक्सपेंस है तो बताइए, तीन रूल आपके सामने लिखा हुआ है, कहाँ पर आएगा एक्सपेंस? तो आप खोजते आओ, यहाँ पर एक्सपेंस यहाँ दिख रहा है आपको, एक्सपेंस यहाँ दिख रहा है किस अकाउंट में, अ, किस ये अकाउंट में है, तो नॉमिनल अकाउंट के रूल से डेबिट ऑल एक्सपेंसेस। क्या एक्सपेंस है बिजनेस के लिए? रेंट एक्सपेंस है, तो हम यहाँ पर रेंट को डेबिट कर देंगे। क्यों? क्योंकि debit all expenses nominal account आपका कहता है कि जो भी एक्सपेंस है उसको आप डेबिट कर दिए, तो रेंट एक्सपेंस है बिजनेस के लिए, रेंट को हमने डेबिट कर दिया। कितने से? दो हज़ार रुपये से यहाँ पे हमने डेबिट कर दिया। अब टू, बदले में बिजनेस ने रेंट के तौर पे लैंडलॉर्ड को क्या दिया होगा? कैश दिया होगा, तो यहाँ पर कैश अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। किस रूल से? तो यहाँ पर आप रियल अकाउंट के रूल से क्रेडिट what goes out, क्योंकि कैश जो है बिजनेस के लिए एसेट होता है और एसेट जो है वो रियल अकाउंट में आता है, तो credit what goes out, business से जो है कैश वो चला गया, तो यहाँ पे कितना गया? दो हज़ार रुपये कैश चला गया। तो debit all expenses nominal account के रूल से रेंट को डेबिट कर दिया and credit what goes out, हमने रियल अकाउंट के रूल से कैश को क्रेडिट कर दिया। कितना से? तो दो हज़ार रुपये से। क्वेश्चन नंबर थर्ड का लास्ट ट्रांजेक्शन जो है वो बीस तारीख को हुआ है। अब बीस तारीख को आप क्या कहता है, कहता है साहिल ब्रदर्स जो था आपका, यानी Sahil withdraw for personal use, तो यहाँ पर साहिल ने दस हज़ार रुपये अपने पर्सनल यूज़ के लिए कैश जो है वो विड्रॉ कर लिया है। तो इसका कंसेप्ट मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में भी समझाया था कि जब ऑनर अपने पर्सनल यूज़ के लिए बिजनेस से कैश निकालता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, ड्राइंग्स बोलते हैं यहाँ पर। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट टू क्या निकालना है, कैश। तो बिजनेस से क्या चला गया, कैश चला गया और ऑनर निकाल लिया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट कितने से, दस हज़ार रुपये से, दस हज़ार रुपये लिख दिया और टू कैश, बिजनेस से कैश कितना चला गया, दस हज़ार रुपये। इसका कंसेप्ट ड्राइंग्स क्यों होता है बार बार हम आपको नहीं बताएंगे, आ, लास्ट वीडियो में मैंने आपको समझा दिया है। तो अगर आप क्वेश्चन नंबर थर्ड देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर टू स्किप कर दिए हैं, तो आप क्वेश्चन नंबर टू में देख लीजिए कि ड्राइंग्स क्यों लिखा है। जब बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करता है तो कैश टू कैपिटल लिखते हैं, जब पैसा निकालता है तो कैपिटल टू कैश लिखते हैं। उसी कैपिटल की जगह पे हमने यहाँ पे ड्राइंग्स वर्ड का इस्तेमाल किया है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया है और उसके पहले वीडियो में भी मैंने आपको इसको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। तो आज हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर थर्ड कर लिया है, अब हम इसको कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर फाइव। थोड़ा बड़ा क्वेश्चन अब आएगा आपका, कोई बात नहीं, हम इसको इंस्टॉलमेंट में सारा आधा आधा क्वेश्चन करके इसको हम सॉल्व कर देंगे, सारा क्वेश्चन, टोटल क्वेश्चन आपका सॉल्व कर देंगे। आप जो है घर में प्रैक्टिस करो। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।